ओम शांती आज 5 मार्च 2021 की साकार मुरली आज बाबा ने कहा मीठे बच्चे जैसे बाव दादा दोनों निरंकारी है देही अविमानी है ऐसे फोलो भादर करो तो सदा उन्नती होती रहेगी प्रश्न उंचपत की प्राप्ती के लिए कौन सी खवरदारी रखना जरूरी है उत्तर उंचपत पाना है तो खवरदारी रखो कि मनसा में भी किसी को मेरे द्वारा दूख ना हो दूसरा किसी भी परिष्थिती में क्रोध ना आए तिसरा बाप का बनकर बाप के कार्ज में इस रूद्र यग में भीगन रूप ना बने और कोई मुख से बावावा कहे और चलन रोयला ना हो तो उंचपत नहीं मिल सकता ओम शांती बच्चे अच्छी तरह से जानते हैं कि बाप से बसा पाना है जरूर कैसे शीमत पर बाप ने समझाया है एक ही गीता सास्तर है जिसमें सीमत भगवानु वाच है भगवान तो सब का बाप है सीमत भगवानु वाच तो जरूर भगवान ने आकर सेष्ट बनाया ह तब तो उसकी महिमा है सीमत भगवत गीता अर्थात सीमत भगवान वाच भगवान तो जरूर उंचते उंच ठहरा सीमत भी उसी एक शास्त्र में गाई हुई है और कोई शास्त्र में सीमत भगवान वाच नहीं है सीमत किसकी होनी चाहिए वो लिखने वाले भी समज़ न सके उसमें भूल क्यों हुई है वो भी बाप आकर समझाते हैं रावन राजय सुरू होने से ही रावन मत पर चल पड़ते हैं पहले कड़े ते कड़ी भूल इन रावन मत वालोंने की है रावन की चमाट लगती है जैसे कहा जाता है संकर प्रेराख है, बॉमशादी बनवाए हैं, वैसे पांच बिकारो रुपी रावन प्रेराख है, मनिश्य को पतित बनाने का, तब तो पुकारते हैं पतित पावन आओ, तो पतित पावन एक ही ठेराना, इस सीद्ध है कि पतित बनाने वाला और है, पाव एक हो नहीं सकते, यह बाते तूम ही समझते हो, नंबर वार पुरुसाथ अनुसार, ऐसे मत समझना कि सबी को नीश्चे है, नंबर वार है, जितना नीश्चे है उतनी खुसी बढ़ती है, बाप की मत पर चलना होता है, शीमत पर हमको यह सवराजय पद पाना है, मनिश्य बनने में देरी नहीं लगती है तुम पूर्सात करते हो मम्मा बावा को फॉलो करते हो जैसे वो आप समन बनाने की सर्वीश कर रहे हैं तुम भी समझते हो हम क्या सर्वीश कर रहे हैं और मम्मा बावा क्या सर्वीश कर रहे हैं बावा ने समझाया था कि श्रिक बावा और ब देखते हैं तो जरूरिय तीखा होगा परन्तु जैसे बाब निरंकारी हैं देही अविमानी हैं वो इसे या दादा भी निरंकारी हैं कहते हैं कि श्री बाबा ही समझाते रहते हैं जब मुरली चलती हैं तो बाबा खुद कहते हैं कि समझो कि श्री बाबा इन द्वारा सुना या ब्रम्हा भी जरू सुनता होगा, या न सुने और न सुनाए, तो ओजपत कैसे पाए, परन्तु अपना दे अविमान छोड़ कहते हैं, कि ऐसे समझो कि श्रीबावा ही सुनाते हैं, हम पुरसाद करते रहते हैं, श्रीबावा ही समझाते हैं, इसने तो पतितपना पास किय मम्मा तो कुमारी थी तो मम्मा उच चली गई तुम भी कुमारियां मम्मा को फॉलो करो गिर्यस्तियों को बाबा को फॉलो करना चाहिए हर एक को समझना है कि मैं पती थो मुझे पावन बनना है मुख्य बाप बाप ने याद की यातरा सिखलाई है इसमें दे अविमान नहीं रहना चाहिए अच्छा कोई मुरली नहीं सुना सकते तो याद की यातरा पर रहो यातरा पर रहते मुरली चला सकते हैं परन्तु यातरा भूल जाते हैं तो भी हर जा नहीं मूरली चलाकर फिर यातरा पर लग जाओ क्योंकि वो वानी से परेवान परस्ता है मूल बात है देही अभिमानी हो बाब को याद करते रहे और चक्र को याद करते रहे किसी को दूख ना दे यही समझाते रहे बाब को याद करो यह है यातरा मनिशे जब मरते हैं तो कहते हैं सर्ग पधारा अज्यान काल में कोई सर्ग को याद नहीं करते हैं सर्ग को याद करना माना यहां से मरना ऐसे तो कोई याद नहीं करते अभी तुम बच्चे जानते हो हमको वाफिस जाना है बाब कहते हैं जितना तुम याद करेंगे उतना खुसी का पारा चड़ेगा बरसा याद रहेगा जितना बाब को याद करेंगे उतना हरसीर भी रहेंगे बाब को याद न करने से मुझते हैं घुटका खाते रहते हैं तुम इतना समय याद कर नहीं सकतें बाबा ने आशिक मासुक का मिसाल बताया है वो भल धन्दा करते हैं और वो भल चर्खा चलाती रहती तो भी उसके सामने मासुक आकर खड़ा हो जाता आशिक मासुक को याद करते मासुक फिर आशिक को याद करते या तो सिर्फ तुमको एक बाव को याद करना है बाव को तो तुमको याद नहीं करना है बाव सब का मासुख है तुम बच्चे लिखते हो कि बाबा आप हमको याद करते हो अरे जो सब का मासुख है वो फिर तुम आसिकों को याद कैसे कर सकेंगे हो नहीं सकता वो है ही माशु आशिक बन नहीं सकता तुमको ही याद करना है तुम हर एक को आशिक बनना है उस एक माशु का अगर वो आशिक बने तो कितने को याद करे ये तो हो नहीं सकता कहता है कि मेरे उपर पापो का बोज थोड़ी है जो किसको याद करूं तुम्हारे उपर बोजा है बाप को याद नहीं करेंगे तो पापों का बोजा नहीं उत्रेगा बाकी मुझे क्यों किसको याद करना पड़े याद करना है तुम आत्माओं को जितना याद करेंगे उतना पुईन्यात्मा बनेंगे पाप कटते चाहेंगे बड़ी मंचीर है दही अविमानी बनने में ही मेहनत है यह knowledge सारी तुमको मील रही है तुम त्रिकाल दसी बने हो नंबर वार पुरुसात अनुसार सारा चक्र तुम्हारी बुद्धी में रहना चाहिए बाब समझाते हैं तुम लाइट हाउस होना हर एक को रास्ता बताने वाले हो शांती धाम और सुक धाम का यह सब नई वाते तुम सुनते हो जानते हो कि ब्रोवर हमात्माई शांती धाम के रहवासी है यहां पाड़ बजाने आते हैं हम एक्टर हैं यही चिंतन बूद्धी में चलता रहे तो मस्ती चड़ जाए बाब ने समझाया है आदि से लेकर अंत तक तुम्हारा पाठ है अभी करमाती दवस्था में जरूर जाना है फिर गॉल्डन एज में आना है इस धून में रहते अपना कैल्यान करना है सिप पंडित नहीं बनना है दुसरे को सिखाते रहेंगे खूद उस सवस्था में नहीं रहेंगे तो असर पड़ेगा नहीं अपना भी पूर्षात करना है बाब भी बताते हैं कि हम भी याद करनी की कोशिस करता हूं कभी माया का तुफान ऐसा आता है जो बुद्धि का योग तोड़ देते हैं बहुत बच्चे चाड भेज देते हैं वोंडर खाता हूं कि या तो हमसे भी तीखे जाते हैं शायद वेग आता है तो चाड लिखने में लग जाते हैं परन्तु ऐसे अगर तीखी दोड़ी पहने तो नमबर वन में चले जाएं परन्तु नहीं वो सिफ चाड लिखने तक है ऐसे नहीं लिखते कि बाबा इतनों को आप समान बनाया और वो भी लिखे बाबा हमको इसने यह रास्ता बताया है ऐसा समचा नहीं आता है तो बाबा क्या समझेंगे सिर्फ चाड भेजने से काम नहीं चलता आप समान भी बनाना है रोप और वशंद दोनों बनना है नहीं तो बाब समान नहीं ठेरे रोप भी बसंद भी एकुरेट बनना है इसमें ही मेहना थे दे अविमान मार डालता है रावण ने दे अविमानी बनाया है अभी तुम देही अविमानी बनते हो फिर आधा कल्ब के बाद माया रावण दे अविमानी बनाती है देही अविमानी तो बहुत मीठा बन जाते हैं शंपूर्ण तो अभी कोई भी बना नहीं है इसलिए बाबा हमेशा कहते हैं कि किसी के भी दिल को रंज नहीं करना है, दूख नहीं देना है, सब को बाब का परी चाहितो, बोलने करने की भी बड़ी रॉयल्टी चाहिए, इसवर ये संतान के मुख से शदे रतन निकलने चाहिए, तुम मनिश्यों को जियदान देते हो, रास्ता बताना है और समझाना है, तुम परमात्मा के बच्चे हो न, उनसे तुमको शवर की राजाई मिलने चाहिए, फिर अब वो क्यों नहीं है, याद करो, ब्रोवर बाब से बरसा मिला था न, तुम भारत वासी देवी देवताएं थे, तुमने ही 84 जनम लिये, तुम स समझ जाता, कि या इस कूल का नहीं, अवी से थिरकने लग पड़ा है, तुमने 84 जनम लिये हैं, बाब ने 21 जनमों की प्रालब्द जमा कराई, वो खाया फिर ना समाप्त होना सुलू हो गई, कर चड़ते चड़ते तुम परधान कोड़ी मिसल बन पड़े हो, भारत ही 100 पर 300 सालवेंट था, इनों को यह बर्सा कहां से मिला, एक्टर सी बता सकेंगे न, मनिश्री एक्टर है, उनको यह पता होना चाहिए, कि इन लक्षिम नारायन को बार साई मिली कहां से, कितनी अच्छे ची पोइंट से हैं, जरूर आगे जनम में ही यह राज भाग्या पाया बाप ही पतित पावन है, बाप कहते हैं कि मैं तुमको कर्म, अकर्म और विकर्म की गती समझाता हूँ, रावन राज में मनिश्र के कर्म विकर्म हो जाते हैं, वह तुम्हारे कर्म अकर्म होते हैं, वो है देवी सिष्टी, मैं रच्ता हूँ तो जरूर मुझे संगम पर आ तुमको वर्षा मिल रहा है, भारत वासी ही सालवेंट थे, अब इनसालवेंट बन गए है, या बना बनाया ड्रामा है, इसमें फर्क नहीं हो सकता, सब का जाड अपना अपना है, वरायटी जाड है न, देवता धर्म वाले ही फिर देवता धर्म में आएंगे, क्रिश्यन धर वाले अपने धर्में खूसे, औरों को भी अपने धर्में खीच लिया है, भारत वासी अपने धर्म को भूलने के कारण वो धर्म अच्छा समझ चले जाते हैं, बिलायत में नौकरी के लिए कितने जाते हैं, क्योंकि वहां कमाई बहुत है, ड्रामा बड़ा वंडर्फुल बना हुआ है, इसको समझने की अच्छी बूद्धी चाहिए, विचास अगर मन्थन करने से साब कुछ समझ में आ जाता है, यह बना बनाया अनादिव ड्रामा है, तो तुम बच्चों को आप समान सदा सूखी बनाना है, यह तुम्हारा धंदा है, पतिश से पावन बनाना जैसे बाव का धंदा वोईसे तुम्हारा, तुम्हारा मुखडा शवदेव देवताओं जैसा हरसीत होना चाहिए, खुसी में, तुम जानते हो हम बीश्यो के मालीक बनते हैं, तुम हो लवली चिल्ट्रें, कोद पर बड़ी खरदारी रखनी हैं, बाप आये हैं बच्चो को सुख का बरसा देने, सौर का राश्ता साब को बताना है, बाप सुख करता दुख हरता है, तो तुमको भी सुख करता बनना है, किसको दुख नहीं देना है, दुख देंगे तो तुम्हारी सजा सो गुना बढ़ जाएगी, कोई भी सजा से बज नहीं सकता, बच्चों के लिए तो खास टीविनल बैठती हैं, बाब कहते हैं, तुम बीगन डालेंगे, तो बहुत सजाएं खाएंगे, कल्प कल्पांतर तुम साचातकार करेंगे, कि फलाने यह बनेंगे, आगे जब देखते थे, तो बाबा मना करते थे, कि ना सुनाओ, अंत में तो एकुरेट पढ़ता जाएगा, आगे चल कर जोर से सचातकार होंगे, ब्रिदी तो होती जाएगी, आबू तक क्यों लग जाएगी, बाबा से कोई भी मिल नहीं सकेंगे, कहेंगे, ओह प्रभू तेरी लेला, या भी गाया हुआ तो है ना, बिद्वान, पंडित आदी भी पिछे आए तुम बच्चे तो बहुत खुसी में रहेंगे, अच्छा, मीठे मीठे, शिकिल्दे बच्चों प्रती, मात पिता, बाब ददा का याद प्यार, ऐसी याद प्यार एक ही बार मिलती है, जितना तुम याद करते हो, उतना तुम प्यार पाते हो, विकर्म विनास होते हैं, औ बच्चों को खुसी का पारा चढ़ा रहना चाहिए, जो भी आए उनको रास्ता बताए, बेहत का वर्षा बेहत के बाप से पाना है, कम बात है क्या? ऐसा पुरसात करना चाहिए, अच्छा, मीठे मीठे, सिकिल दे रुखानी बच्चों प्रती, रुखानी बाप दादा का य प्यार, गुड मौनी, नमस्ते, नमस्ते, धारना के लिए मुच्चे सार, पहला पॉइंट, बोलने चलने में बहुत रॉयल बनना है, मुख से सदेव रतन निकालने है, आप समान बनाने की शेवा करनी है, किसी की दिल को रंज नहीं करना है, दुसरा पॉइंट, क्रोध प मिठे बावा का बरदान, सदा पस्यताव से परे प्राप्ति शोरुप इस्थिती का अनुभो करने वाले शद बुद्धिवान भव, जो बच्चे बाब को अपने जीवन की नईया देकर मैपन को मिटा देते हैं, सीमत में मन मत मिक्स नहीं करते, वो सदा पस्यताव से परे प्राप्ति शोरुप इस्थिती का अनुभो करते हैं, उन्हें ही सद बुद्धिवान कहा जाता हैं, ऐसे सद बुद्धिवाले तुफानों को तोफा समझ, शोभाव संसकार की टकर को आगे बढ़ने का आधार समझ, सदा बाब को साथी बनाते हुई, साक्षी हो हर पार द जो सुगदाता बाप के सुगदाई बच्चे हैं, उनके पास दूप की लहर आ नहीं सकती, अच्छा, ओम शान